Hello everyone, welcome to Pihuacademy. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कयमास वध के छंद नंबर 36 से लेकर 40 तक के छंदों की। तो यहाँ पे कयमास वध जो है वो पृथ्वीराज रासो में से एक सर्ग लिया गया है। लेखक हैं इसके चंदवरदाई और संपादक है माता प्रसाद गुप्त। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इससे पहले की जो वीडियोस हैं वो आ चुकी हैं, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा छंद है, रावण किनी गड्डई औ क्रोध रघुराय वान दिए, बाली किनी गड्ढे औ सुत सुग्रीव जीव लिए, चंद किनी गड्ढई औ किए गुरुद्वार सा किल्लऊ, रवि न पंड गिल्लई औ पुच्छी सहदेव पहिल औ, गड्डऊ न इंद इंदु गौतम ऋषि वरु सराय हडिय जिनी, इद रोष दोष पृथ्वीराज सुनी, मति गढ़ गढ़ गई संभरी घनी। तो यहाँ पे देखिए संदर्भ आपका वही रहेगा, संदर्भ में किसी तरीके का कोई बदलाव नहीं है। प्रसंग देखते हैं। प्रसंग में यहाँ क्या कहा गया है कि चंद कवि पृथ्वीराज से अत्यंत युक्तिपूर्वक कैमास की पत्नी को उसके मृत पति का शव देने की प्रार्थना करते हैं। तो यहाँ पे चंदवरदाई जो है वो पृथ्वीराज से बहुत ही विनम्र विनती करते हैं कि जो कैमास की पत्नी है उसे उसके पति का शव दे दिया जाए। ठीक है, व्याख्या देखिए। चंद कहते हैं शाकागरी नरेश महाराज पृथ्वीराज। ठीक है, तो यहाँ पे वो किसे बुला गए हैं, पृथ्वीराज को संबोधित करते हुए कहते हैं चंद कवि कि हे पृथ्वीराज, रावण को किसने गाड़ा था, यानी रावण को किसने गाड़ा था। कोश में श्री राम ने उसे बाण ही तो मारा था। ठीक है, यानी कि रावण को गाड़ा नहीं गया था। राजा बलि को किसने गाड़ा था, उसका प्राण तो सुग्रीव से हरण किया था। ठीक है, यानी उसका प्राण किसने लिया था, सुग्रीव से हरण किया गया था। चंद्रमा को किसने गाड़ा, उसने गुरु पत्नी से रति क्रीड़ा की थी। पांडु ने भी सूर्य को नहीं गाड़ा था। है देव, ऐसे पूर्व प्रसंग का विवरण आप सभा से पूछें। इंद्र को भी गौतम ऋषि ने नहीं गाड़ा था, केवल श्राप देकर ही छोड़ दिया था। हे पृथ्वीराज महाराज, कैमास के ऐसे आचरण पर इतना क्रोध करना दोष है, यानी उस पर इतने भी क्रोधित मत होइए। अतः आप कैमास को न गाड़िए, यानी कि कैमास का जो आपने गाड़ा हुआ शरीर है उसे निकलवाइए और वो शव जो है वो उसकी पत्नी को प्रदान कर दीजिए। ठीक है, आगे देखिए इसमें भाषा कौन सी रही, भाषा है इसमें डिंगल, छंद कवित और अलंकार है अनुप्रास और दृष्टांत। आगे देखिए, तौ अप्पौ कयमास तुही मिटही उरह अंदेसु, दिष्टा वै पहु पंगूर जई जयचंद नरेशु। संदर्भ इसका यही रहेगा, ठीक है। प्रसंग देखिए, पृथ्वीराज ने चंद से कैमास का शव लौटाने के लिए एक शर्त रखते हुए कहा। यहाँ पे पृथ्वीराज कह देते हैं कि मैं शव जो है कैमास की पत्नी को लौटा दूंगा, लेकिन जो एक शर्त है मेरी और आपको वो शर्त माननी होगी, ठीक है। अब पृथ्वीराज कवि चंद के आगे एक शर्त रखते हैं। व्याख्या देखिए, पृथ्वीराज ने कहा, तुझे कैमास को तब अर्पित करूंगा जब मेरे हृदय का अंदेशा मिटेगा, जब तू पांगुल प्रभु जयचंद नरेश को मुझे दिखाएगा। यानी कि जो पृथ्वीराज हैं वो ये कहते हैं कि मैं कैमास तुम्हें तब दूंगा जब मेरे हृदय में जो शंका है, जो एक प्रश्न है, जब वो मिट जाएगा, और जब तू जो पांगुल प्रभु जयचंद हैं, जयचंद नरेश को मुझे दिखाएगा, यानी जयचंद के नरेश के बारे में जब मुझे बताएगा, उसके बाद ही मैं जो कैमास का शव है वो उसकी पत्नी को दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए छंद कौन सा है, यहाँ पे दोहा छंद है, ठीक है, डिंगल भाषा है और अनुप्रास और संदेह अलंकार है। नेक्स्ट देखिए, चिंता मनहि धीरज धरऊ अरि दिश्यत तिही काल, अति बगबग बोलई नहीं सुकिम चालई भुहाल। तो संदर्भ इसका वही रहेगा। प्रसंग देखते हैं, प्रसंग में क्या कहा है कि चंद पृथ्वीराज की शर्त के उत्तर में आ, क्या कहते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर बताया गया है कि चंद पृथ्वीराज की शर्त के उत्तर में कहते हैं कि चंद ने कहा, इस क्षण तो मन में धैर्य रखो, यानी इस समय मन में धैर्य रखो, इस समय तुम्हारा शत्रु देख रहा है, यानी कि तुम्हारा जो शत्रु है वो आसपास है, वो तुम्हें सुन पा रहा है, तुम्हारे कन्नौज आक्रमण की बात वह जान गया है। बहुत बर्बर होकर ना रहो, यानी बहुत उत्साहित होकर मत रहो। बता कि तू हे भूपाल किस प्रकार कन्नौज चलेगा, यानी वो पूछते हैं जो चंद्रवरदाई हैं कि तू पहले मुझे ये बता कि तू कन्नौज जाएगा कैसे, कन्नौज तक पहुंचेगा कैसे, ठीक है। अब यहाँ पे भाषा देखिए, भाषा है यहाँ पे डिंगल, छंद है दोहा या दूहा, अलंकार है अनुप्रास, प्रश्न और उत्प्रेक्षा। नेक्स्ट देखिए, चलऊ भट सेवग होई सथयम, जऊ बोलऊ त हथु तुहु मथ्य है। जब है गाई जानहि संसुह हुआ, तब अंगमऊ समग दुहुनी भुआ। अब यहाँ पे देखिए संदर्भ आपका वही रहेगा, संदर्भ में किस तरीके का बदलाव नहीं है। प्रसंग देखिए, प्रसंग में कहा है यहाँ पृथ्वीराज चंद को अपनी योजना बताते हैं और साथ ही अपनी वीरता का बखान भी करते हैं, यानी अपनी वीरता के बारे में बताते हैं और अपनी योजना के बारे में बताते हैं। ठीक है, व्याख्या देखिए। पृथ्वीराज ने कहा, हे भट्ट यानी हे चंद, मैं तुम्हारे साथ सेवक बनकर चलूँगा, यानी मैं तुम्हारा सेवक बनकर वहाँ तक चलूँगा। यदि उस समय मैं कुछ बोलूँ, यानी अगर मैं कुछ भी वहाँ बोलूँ तो मेरा हाथ तुम्हारे मस्तक पर है, यानी मैं तुम्हारी सौगंध लेता हूँ, मैं वहाँ कुछ नहीं बोलूँगा, मैं तुम्हारी सौगंध खाता हूँ। जब राजा जयचंद मुझे सम्मुख होकर जानेगा, यानी अगर राजा जयचंद मुझे जान जाता है, मेरे सम्मुख मतलब मुझे पहचान जाता है और युद्ध करेगा, तब मैं दोनों भुजाओं पर युद्ध ओढ़ूंगा, यानी मैं वीरता के संग अपना युद्ध लड़ूंगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए भाषा क्या है, भाषा गई है यहाँ पे डिंगल, छंद अंडेला और अलंकार है अनुप्रास और उत्प्रेक्षा। लास्ट छंद देखिए, या आखिरी छंद है। दोई कंठ लग्य गहन नैन है जलगल न्याहुनु, अब जीवन वंशी ही अधिक कही कवि कौन सयानु। ठीक है, यहाँ पे ये आपका पूरा हो जाता है। ठीक है, दोहा संदर्भ आपका यही रहेगा। ठीक है, इससे हमें पता चल गया यहाँ दो लाइनें हैं, दोहा है ये। ठीक, अब प्रसंग देखिए, यहाँ पृथ्वीराज और चंद आपस में बात करते हैं। अब वो योजना पूछी है, ठीक है, चंद ने और पृथ्वीराज जो है वो योजना बता रहे हैं, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे बातचीत चल रही है। ठीक है, व्याख्या देखिए, दोनों चंद और पृथ्वीराज कसकर गले मिले और नेत्रों के गिरते हुए जल से दोनों ने स्नान किया। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, जो चंदवरदाई और पृथ्वीराज हैं उन्होंने जब एक दूसरे से अपनी बात शेयर कर ली, उसके बाद वो दोनों गले मिलते हैं और रोने लगते हैं। ठीक है, यानी कि वो खुशी के आंसू होते हैं उनके। पृथ्वीराज ने कहा, हे कवि तुम ही कहो, अब जयचंद के द्वारा अपमानित होने पर कौन समझदार व्यक्ति अधिक जीवन की रक्षा करेगा। अब यहाँ कहते हैं कि जब जयचंद ने मुझे इतना अपमानित किया, इस अपमान के बाद एक अगर एक समझदार व्यक्ति है तो वो कब तक जीवन की रक्षा करेगा, या तो वो अपना जीवन त्याग देगा या सामने वाले को मार देगा। तो वो भी यही कहते हैं कि या तो मैं शत्रु को मार दूंगा या फिर मैं खुद मर जाऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए भाषा क्या है, भाषा रही भाषा देखिए, भाषा यहाँ डिंगल है, दोहा या दोहा छंद है, अलंकार है, अनुप्रास, प्रश्न और अतिशयोक्ति। इसी के साथ यहाँ पे आपकी वीडियो कंप्लीट होती है। I hope video आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कैसी लगी और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही Pihuacademy चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching, see you soon, bye.